हलो फ्रेंड्स मैं सत्या पांडे माया क्रेटिव गार्डन में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तों सेफ रहिए सुरक्षित रहिए और जो मेरे मित्रेश चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे मैं एक चोटा सान रोत करूंगी कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें बैल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी नॉटिफिकेशन आपको मिल सके आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएं दोस्तों यह देख रहे हैं आप यह हैसर सों की खाली और यह है वर्मी कंपोस्थ अज निकालने के बाद जो मैटिरियल बच जाता हैücklich हैं इसमें फुल एनपी के हैं नाइट्रोजन फासपोरस और भी बहुत सारे न्यूट्रिंस इसमें मौझूद हैं जो हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही उपयोगी माने जाते हैं और ये बहुत ही असानी से उपलब्ध होता है इसकी जो कीमत होती है बहुत अधिक नहीं होती है बीस स कीमत जो है 50 रुपे हमें मिलती है 50 रुपे किलो हमें ये मिलता है और ये जो वर्मी कमपोस्ट है ये 15 रुपे केजी हम लोगों को मिलता है तो ये जो फटलाइजर है ये बहुत ही अच्छा फटलाइजर है हमेरे सभी प्लांट्स के लिए तो आज हम यही फटलाइजर बन जो है वर्मी कंपोस्त हुआ और यह पाँडर पाउडर फॉर्म में भी आता है सर्सों की खली यह हम जो है इना फाउडर पाल्टी होती है व ली वी आप देहिए कितना मैंने पानी लिया हुआ है इसे जो है अब 100 ग्राम के करीबन मैंने वर्मी कमपोस लिया है ये भी हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से और डालने के बाद जो है इसे हम बहुत अच्छे से एक डंडी की सायता से इस तरह हमें इसे बहुत अच्छे से हिलाना है और एक हपते के लिए जो है हमें इसे चाया वाली जगा पे रखते न है धककर और वीच वीच में दिन में एक बार जो है एक से दो बार इसे डंडी की वायता से इसे कहा हमें उसके बाद जो है इसको जो है डाइल्यूट करके हमें दे आगर 20 लीटर के करीबन जो है नौर्मल पानी इसमें मिलाना है और यह सबी प्लांट में हम दे सकते हैं सकुलेंट प्लांट में थोड़ा एवोइट कीजिएगा और बाकी आप सभी प्लांट में से दीजेए फल हो या फूल हो सर्दियों के लिए के पौधों के लिए ये बहुत ही अच्छा फटलाइजर है और इस फटलाइजर को आप जो है 15 दिन के अंतराल में 10 से 15 दिन के अंतराल में आप इस fertilizer को दे सकते हैं और यह जो fertilizer है दोस्तों यह बहुती अच्छा और बहुती ताकतवर fertilizer है और यह जो है आपके जितने ही plants हैं उनकी all over growth के लिए बहुत अच्छा है जैसे हमारे plants पिले पड़ जाते हैं उनकी पतियां पिली पड़ फूल जड़ने लगते हैं और फल नहीं आते हैं तो कई तरीके की समस्याइं हमारे पौदों में हो जाती हैं तो यह जो फटलाइजर है वो उन सारी समस्याओं को खतम कर देता है दोस्तों इसमें जो है सभी न्यूटरिंस मौजूद हैं जो हमारे प्लांट को चाहिए और यह जो है लिक्विट फटलाइजर फॉर्म में जो हम किसी भी प्रकार के प्लांट को देते हैं तो वो जल्दी इसे ग्रेंड करता है यानि कि उसे जल्दी लेता है अगर हम इसे लेता है लेकिन लिक्विट फटलाइजर जो है बहुत ही अच्छी जल्दी से उसे ग्रेंड कर लेता है तो इसलिए जो है लिक्विट फटलाइजर जो है हमारे प्लांट सोप की लिए بहुत अच्छी और यह जो है यह बहुत ही असानी से उपलब्द भी होता है तो आप इसे जो है ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं और इसे आप जो है नर्सरी वगरा में भी यह जो सर्सु की खली है वर्मी कंपोस्ट है बहुत ही असानी से उपलब्द होता है और बहुत अधिक कीमत भी इसकी नहीं होती है तो मैं आपको दिखाती हूँ जहां पर मैंने जो है और मैं fertilizer त्यार करती हूँ मैं आपको वो भी दिखाती हूँ यह जो मेरा fertilizer है यह हमेशा ready रहता है plants में देने के लिए इस तरह मैं पूरी एक bucket भर के हमेशा ही त्यार रखते हूं और यह बिल्कुल और्गैनिक है फटलाइजर तो अब हम इस फटलाइजर को हम जो है एक हफते या दस दिन के लिए छाया वाली जगह पर धक कर रख देंगे और फिर हम इसका यूज भी करना बताएंगे आपको कि किस तरह इसे हम अपने प्लांट में यह हमने अच्छे से हिला दिया और यह देखिए यह है पूरे 25 लीटर की बाल्टी है 20 से 25 लीटर की और यह नॉर्मल पानी है और यह जो पानी है यह अब हम इसमें पूरा डाल देते हैं यह हमने इसमें पूरा डाल दिया है और इसको एक गंडी की सायता से अच्छे से हिलाएंगे हम तो यह हमारे 30 लीटर के करीवन लिक्विट फटिलाइजर त्यार है और अब हम इसे रेडी है एक है देने के लिए और इस ठरह हम लेंगे यह फेटलाइजर यह प्लांट में देने के लिए और इस तरह मैं अपने प्रिटोनिया के जो मेरे प्लांस हैं उनमें दे रही हूँ इस प्रकार और अपने सभी प्लांस को दीजिए तो ये थी मेरी एक छूटी सी जानकारी फ्रेंड्स अगर ये जानकारी आज अच्छी लगी हो लिक्विट फटिलाइजर को लेके तो प्लीज लाइक शेयर सबस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा बाई फ्रेंड्स हैपी गार्डिंग फिर मिलते हैं